बाबा कह रहे, कल पार्ट थ्री में बाबा कह रहे थे <clears throat> विश्व कल्याणी, विश्व कल्याणकारी आत्मा जो होती है वो जो कमजोर आत्माएँ होती है उन्हों की महिमा करके पहले महान बना देगी। विश्व कल्याणी आत्मा महिमा करके उनको महान बना देगी। उनमें तो कमजोर आत्मा में क्या होगा, शक्ति आ जाएगी। महिमा सुनते सुनते शक्ति आ जाएगी। फिर कमजोर आत्मा को जो अपनी महानता है वो याद आ जाएगी। तो बाबा कहते वो याद दिलाओ, महानता को याद दिलाओ, तो उनकी कमजोरियाँ विस्मृत हो जाएगी। तो बाबा ने कहा उमंग उत्साह दिलाओ, और उमंग उत्साह दिलाने से क्या होगा, <clears throat> जो धरनी होती है ना वो फलद्रुप होती है, तो उसमें बीज डालें तो बहुत जल्दी से हाँ, वृक्ष आ जाता है। तो अगर कठ-, कलराठी जमीन होती है तो बीज डालने से थोड़ा टाइम लगता है या ना भी आए। तो बाबा ने कहा उमंग उत्साह दिलाना है, हाँ, वो उमंग उत्साह दिलाएँगे तो धरनी फलद्रुप हो जाएगी। और बाबा ने कहा अहम और वहम भाव न रखने से ऐसी आत्मा भी फिर परिवर्तित हो जाएगी। कभी भी ब्राह्मण परिवार में तुम कमजोर हो ऐसा नहीं कहना, तुम किसी को भी कमजोर हो ऐसा नहीं कहना। बाबा कहते हैं आपके मुख से सदा हर आत्मा के प्रति शुभ बोल निकलने चाहिए। दिल शिकस्त, किसी को दिल शिकस्त बनाने वाले बोल ना हो। अगर किसी को शिक्षा भी देनी हो तो पहले उनकी विशेषता सुनाकर उन्हें शक्तिशाली बनाना है, फिर शिक्षा दो। <clears throat> तो बाबा कहते हैं पहले उमंग उत्साह का हल चलाना, फिर बीज डालना है। तो बाबा ने कहा सिर्फ स्व कल्याण व देश कल्याण नहीं, लेकिन विश्व कल्याण करना है। उसके लिए क्या करना है और क्या नहीं करना है ये भी सोचना है। तो आज पार्ट फोर फाइनल पार्ट है, उसमें बाबा आगे कह रहे हैं कि विश्व कल्याण करना है तभी विश्व कल्याण की सेवा की गति तीव्र हो जाएगी। अगर सोचेंगे कि अभी क्या करना है क्या नहीं करना है, तब विश्व कल्याण की सेवा की गति तीव्र हो सकेगी। अभी मध्यम गति है, इसलिए इस वर्ष में विश्व कल्याणकारी स्थिति की विधि द्वारा विश्व कल्याण के सेवा की गति तीव्र बनाओ।
विश्व कल्याणकारी स्थिति की विधि द्वारा विश्व कल्याण के सेवा की गति तीव्र बनाओ, रहम दिल बनो। अब तक जो कुछ चला ड्रामा अनुसार जो चलता था वह चला। <clears throat> ड्रामा अनुसार जो चलता था वह चला। इसके भी आगे के लिए कल्याण की भावना ले, चढ़ती कला की भावना ले, अब आगे बढ़ो। कल्याण की भावना, चढ़ती कला की भावना से बाबा कहते हैं आगे बढ़ो। कमजोरियों को सदा के लिए दृढ़ संकल्प द्वारा विदाई दो और विदाई दिलाओ। स्वयं की कमजोरियों को तो विदाई दो, लेकिन दूसरों की कमजोरियों का भी बाबा कहते हैं विदाई दिलाओ। तो विश्व परिवर्तन का कार्य तीव्र गति से हो जाएगा। स्पीड और स्टेज को बढ़ाओ, अर्थात हर बात को नॉलेजफुल समर्थ स्थिति द्वारा सदा सहज पास करो और सदा पास हो जाओ तो फाइनल स्टेज पर पास विद ऑनर हो जाएँगे। तीन पास, पास्ट सो पास्ट, बाबा के पास रहना है और पास विद विथ ऑनर बनना है। तो बाबा भी कहते हैं कि स्पीड और स्टेज को बढ़ाओ, अर्थात हर बात को नॉलेजफुल समर्थ स्थिति द्वारा सदा सहज पास करो और सदा पास हो जाओ तो फाइनल स्टेज पर पास विद ऑनर हो जाएँगे। समझा? ऐसी तैयारी करो जो दूसरी सीजन में, ऐसी तैयारी करो जो दूसरी सीजन में दादा सबको तीव्र पुरुषार्थी के रूप में देखे। <clears throat> सभी आत्माएँ फर्स्ट डिवीजन वाली आत्माएँ हो, ऐसी महान आत्माओं का मिलन मेला मनाने आए। सबकी कमजोरी दूर हो जाए तो ऐसी फर्स्ट डिवीजन वाली आत्मा बाबा को मिल। हर ब्राह्मण बच्चा सदा ताज, तिलक और तख्तधारी है। ऐसी राज्य सभा में बाप आए। हर ब्राह्मण बच्चा ताज, तिलक, तख्तधारी हो, ऐसी सभा में बाबा आए। जब यहाँ राज्य अधिकारी सभा बनेगी तब वहाँ राज्य दरबार लगेगी। यहाँ संगम पर जब राज्य अधिकारी सभा बनेगी तब बाबा कहते सतयुग में राज्य दरबार लगेगी। निमंत्रण दिया जाता है तो विशेष आत्माओं के लिए विशेष स्टेज तैयार करनी पड़ती है। तो बाबा को अगर निमंत्रण दे तो ऐसी इसके लिए विशेष स्टेज तैयार करनी है। कौन सी? जो राज्य दरबार बने ऐसी स्टेज वाले ऐसे बच्चे बाबा के आए। तो बाप दादा को भी फिर आने का निमंत्रण देते हो तो हर एक प्रैक्टिकल संपूर्ण स्टेज तैयार करेंगे, तब तो बाप दादा आएँगे। स्कूल में भी कोई बहुत विशेष आने वाले होते हैं तो स्टेज को बहुत अच्छे से डेकोरेट करते हैं ना, तो बाबा हमारी स्टेज को बहुत अच्छी बनाने के लिए कहते हैं प्रैक्टिकल संपूर्ण स्टेज तैयार करो, तभी बाप दादा आएँगे। इसलिए हर एक एक दो से श्रेष्ठ व सुंदर स्टेज तैयार करो। एक दो से श्रेष्ठ व सुंदर स्टेज तैयार करो। अच्छा, अब देखेंगे कौन सा जोन नंबर वन जाता है। विदेश आगे जाता है व देश वाले आगे जाते हैं। अच्छा, ऐसे सदा विश्व कल्याणकारी, सर्व प्रति रहम दिल, सदा शुभ चिंतन में रहने वाले, सर्व प्रति रहम दिल, विश्व कल्याणकारी, सदा शुभ चिंतन में रहने वाले और सदा शुभ चिंतक बनने वाले, हर आत्मा में हिम्मत और उल्लास दिलाने वाले, ऐसे सदा राज्य अधिकारी, सर्व को सदा संपन्न बनाने वाले समर्थ आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। टीचर्स के लिए है थोड़ा टीचर्स से बातचीत। सेवा का भाग्य प्राप्त आत्माएँ हो, सेवा का भाग्य प्राप्त आत्माएँ हो। कितनी वंचित आत्माओं को बाप दादा, कितनी वंचित आत्माओं को बाप का परिचय दे तृप्त आत्मा बनाने वाली हो। सेवा में विशेष रहम दिल का गुण याद रहता है। पूछता है सेवा में विशेष, जो भी सामने वाली आत्माएँ होती है उसके लिए रहम दिल का गुण याद रहता है। रहम दिल बाप के बच्चे रहम दिल बन, रहम दिल बनकर सेवा करते हो तो सफलता बहुत मिलती है। तो सभी बाप समान रहम दिल हो। अनजान आत्माओं के प्रति तरस पड़ता है।
सदा संपन्न मूर्त बन वरदानी और महादानी बनो। कमजोर आत्माओं को शक्ति दे आगे बढ़ाओ। कमजोर आत्माओं को भी शक्ति दे आगे बढ़ाओ। संपन्न मूर्त बन सेवा करो। संपन्न मूर्त बन बाबा कहते हैं सेवा करो। तो बहुत अच्छी मुरली बाबा की avyakt murli चली। कमजोर आत्माओं को भी बाबा ने कहा महिमा करके तो उसको शक्तिशाली बनाना है और मह-, महानता उसकी याद दिला करके फिर उसको शिक्षा देनी है और आगे भी बढ़ाना है। तो आज की साकार मुरली है इलेवेंथ ऑफ अक्टूबर की। मुरली का महावाक्य है, मीठे बच्चे बाप की याद के साथ साथ ज्ञान धन से संपन्न बनो। बाबा की याद के साथ साथ ज्ञान धन से बाबा कहते हैं संपन्न बनो। बुद्धि में सारा ज्ञान घूमता रहे तब अपार खुशी रहेगी। बाबा ने जो ज्ञान दिया वो ज्ञान बाबा कहते हैं बुद्धि में घूमता रहे, चलता रहे। सृष्टि चक्र के ज्ञान से तुम चक्रवर्ती राजा बनेंगे। ऐसे पूरी सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान उसमें सब पाठ पूरा आ जाता है। तो वो ज्ञान बाबा कहते हैं बुद्धि में घूमता रहे, चलता रहे, क्योंकि ये सृष्टि चक्र के ज्ञान से ही हम चक्रवर्ती राजा बनेंगे। प्रश्न है आज का, किन बच्चों की प्रीत बाप से नहीं हो सकती है? किन बच्चों की, किन मनुष्यों की प्रीत बाप से नहीं हो सकती है? उत्तर है, जो रौरव नरक में रहने वालों विकारों से प्रीत करते हैं। जो रौरव नरक में रहने वाले विकारों से प्रीत करते हैं, ऐसे मनुष्यों की प्रीत बाप से नहीं हो सकती। बाबा कहते हैं तुम बच्चों ने बाप को पहचाना है, इसलिए तुम्हारी बाप से प्रीत है। दूसरा प्रश्न भी है, किसे सतयुग में आने का हुक्म ही नहीं है? किसे सतयुग में आने का हुक्म ही नहीं है? उत्तर है, बाप को भी सतयुग में आना नहीं है, तो वहाँ काल भी नहीं आ सकता है। बाबा भी नहीं आ सकता तो काल भी नहीं आ सकता है। जैसे रावण को सतयुग में आने का हुक्म नहीं, ऐसे बाबा कहते बच्चे मुझे भी सतयुग में आने का हुक्म नहीं।
बाबा तो तुम्हें सुखधाम का लायक बनाकर घर चल जाते हैं। बाबा घर चले जाते हैं, उन्हें भी लिमिट मिली हुई है। बाबा को भी लिमिट मिली हुई है। बस हमें पावन बना देते हैं, सुख की दुनिया में भेज देते हैं, फिर बाबा अपने घर परमधाम जाकर बैठ जाता है। ये बाबा की लिमिट है, ड्रामा में उसका यही पार्ट है। ओम शांति। रूहानी बाप बैठ रूहानी बच्चों को समझाते हैं। रूहानी बच्चे याद की यात्रा में बैठे हुए हो? बाबा पूछता है। रूहानी याद में, बाबा की याद में बैठे हुए हैं। अभी भी हमें बाबा की याद में, बाबा की छत्र छाया में या बाबा की किरणों के नीचे बैठकर बाबा के महावाक्य सुनना है। अंदर में यह ज्ञान है ना कि हम आत्माएँ याद की यात्रा पर है। यात्रा अक्षर तो जरूर दिल में आना चाहिए। जैसे वह यात्रा करते हैं हरिद्वार अमरनाथ जाने की, यात्रा पूरी की फिर लौट आते हैं। यहाँ फिर तुम बच्चों की बुद्धि में है कि हम जाते हैं शांति धाम, तो ये हमारी यात्रा है। बाप ने आकर हाथ पकड़ा है, हाथ पकड़कर पार ले जाना होता है ना। कहते भी हैं हाथ पकड़ लो क्योंकि विषय सागर में पड़े हैं, तो गिर नहीं जाएँगे। इसलिए बाबा का हाथ पकड़ लेना है। कौन सा हाथ? श्रीमत रूपी हाथ। तो बाबा कहते हैं अब तुम शिव बाबा को याद करो और घर को याद करो। <clears throat> बाबा को याद करो और घर को। अंदर में यह आना चाहिए कि हम जा रहे हैं। जैसे वो लोग यात्रा करने जाते हैं ना, तो यही सोचते हैं ना हम यात्रा करने जा रहे हैं। तो हम अगर शांति धाम बैठे बैठे जाए तो भी इस अंदर में बाबा कहते आना चाहिए कि हम अभी जा रहे हैं हमारे असली घर परम धाम में। तो बाबा कहते इसमें मुख से कुछ बोलना भी नहीं है, अंदर में सिर्फ याद रहे बाबा आया हुआ है लेने लिए। याद की यात्रा पर जरूर रहना है। इस याद की यात्रा से ही तुम्हारे पाप कटते हैं, तभी फिर उस मंजिल पर पहुंच पहुंचेंगे। बाबा की याद की यात्रा से ही हमारे पाप कटते हैं, तभी फिर हम मंजिल पर पहुंचेंगे। कितना क्लियर बाप समझाते हैं, जैसे छोटे बच्चों को पढ़ाया जाता है ना, सदैव बुद्धि में हो कि हम बाबा को याद करते जा रहे हैं। बाप का काम ही है पावन बनाकर पावन दुनिया में ले जाना। बच्चों को ले जाते हैं, आत्मा को ही यात्रा करनी है। हम आत्माओं को बाप को याद कर घर जाना है। घर पहुंचेंगे फिर बाप का काम पूरा हुआ। एक बार हम घर पहुंच गए फिर बाबा का काम पूरा हो गया। बाप आते ही हैं पतित से पावन बनाकर घर ले जाने। पढ़ाई तो यहाँ ही पढ़ते हैं, भल घूमो फिरो, कोई भी काम काज करो, बुद्धि में यह याद रहे। योग अक्षर में यात्रा सिद्ध नहीं होती है। याद की यात्रा ऐसे कहा जाता है, योग यात्रा ऐसे नहीं कहते हैं। इसलिए बाबा कहते हैं याद शब्द का याद रखना है, बुद्धि में यह याद रहे कि हम बाबा को याद करते हैं। तो बाबा कहते हैं योग अक्षर में यात्रा सिद्ध नहीं होती है। योग सन्यासियों का है, वह तो सब है मनुष्यों की मत। आधा कल्प तुम मनुष्य मत पर चले हो, आधा कल्प दैवी मत पर चले थे। अभी तुमको मिलती है ईश्वरीय मत। सतयुग त्रेता दैवी मत पर थे, हाँ? द्वापर कलयुग मनुष्य मत पर, अभी है बाबा की श्रीमत। तो बाबा कहते अभी तुमको मिलती है ईश्वरीय मत। योग अक्षर नहीं कहो, याद की यात्रा कहो। आत्मा को यह यात्रा करनी है, वह होती है जिस्मानी यात्रा, शरीर के साथ जाते हैं। इसमें तो यहाँ बाबा कहते हैं इसमें तो शरीर का काम ही नहीं। आत्मा जानती है हम आत्माओं का वह स्वीट घर है। कहा? परम धाम, शांति धाम। ऐसे भी दुनिया में कहीं जाते हैं तो थोड़े दिन अच्छा लगता है, लेकिन जै फिर थोड़े दिन के बाद लगे कि अभी तो घर जाना है। जैसे ही घर आ गए कितना रिलैक्स हो जाते हैं, हैं? तो बाबा का घर भी हम जाएंगे, या अगर घड़ी घड़ी अभी भी जाएंगे तो कितना रिलैक्स रहेंगे। तो बाबा कहते हैं आत्मा जानती है हम आत्माओं का वह स्वीट घर, स्वीट घर है। बाप हमको शिक्षा दे रहे हैं जिससे हम पावन बनेंगे।
याद करते करते तमो प्रधान से सतो प्रधान बनना है। यह है यात्रा। हम बाप की याद में बैठते हैं क्योंकि बाप के पास ही घर जाना है। बाप आते ही है पावन बनाने, सो तो पावन दुनिया में जाना ही है। बाप पावन बनाते हैं, फिर नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार तुम पावन दुनिया में जाएँगे। संगम पर जिस जिस प्रकार पुरुषार्थ किया उस अनुसार पावन दुनिया में जाएँगे। इस ज्ञान, यह ज्ञान बुद्धि में रहना चाहिए। हम याद की यात्रा पर हैं, हमको इस मृत्यु लोक में लौटकर नहीं आना है। बाबा का काम है हमको घर तक पहुंचाना। बाबा रास्ता बता देते हैं। अभी तुमको मृत्यु लोक, अभी तुम तो मृत्यु लोक में हो, फिर अमर लोक नई दुनिया में होंगे। बाप लायक बना कर ही छोड़ते हैं। सुखधाम में बाप नहीं ले जाएँगे। वो हमारा पुरुषार्थ अनुसार स्वतः ही सभी आते जाएँगे। हम्म, बाबा कहते हैं बाबा का काम है सिर्फ अपने घर तक पहुंचाना, पावन बनाकर। इनकी लिमिट हो जाती है घर तक पहुंचाना। यह सारा ज्ञान बुद्धि में रहना चाहिए। सिर्फ बाप को याद नहीं करना है। बाबा कहते हैं सिर्फ बाप को याद नहीं करना चाहिए, साथ में ज्ञान भी चाहिए। ज्ञान से तुम धन कमाते हो ना, तो ऐसे भी चिंतन के बिना याद नहीं होती है, हैं? चिंतन ऐसे ही सिर्फ शिव बाबा शिव बाबा थोड़ा ना होता है, उसमें चिंतन चाहिए। तो बाबा कहते हैं ज्ञान से तुम धन कमाते हो ना, इस सृष्टि चक्र की नॉलेज से तुम चक्रवर्ती राजा बनते हो। बुद्धि में यह ज्ञान है, इसमें चक्कर लगाया है। फिर हम घर जाएँगे, फिर नए सिर चक्र शुरू होगा। यह सारा ज्ञान बुद्धि में रहे तब खुशी का पारा चढ़े। बाप को भी याद करना है, शांति धाम सुख धाम को भी याद करना है। चौरासी का चक्र अगर याद नहीं करेंगे तो चक्रवर्ती राजा कैसे बनेंगे? हम्म, इसलिए पाँच स्वरूपों की ड्रिल, स्वदर्शन चक्रधारी बनना है, वो भी चिंतन चलता रहे।
तो बाबा कहते हैं सिर्फ एक को याद करना तो सन्यासियों का काम है, क्योंकि वह इनको जानते ही नहीं है, ब्रह्म को ही याद करते हैं। बाप तो अच्छी रीति बच्चों को समझाते हैं, याद करते करते ही तुम्हारे पाप कट जाते हैं। पहले तो घर जाना है, यह है रूहानी यात्रा। गायन भी है, चारों तरफ लगाए फेरे, फिर भी हरदम दूर रहे, अर्थात बाप से दूर रहे। जिस बाप से बेहद का वर्षा मिलना है उनको तो जानते ही नहीं, कितने चक्कर लगाए हैं, हर वर्ष भी कई यात्रा करते हैं, चार धाम की यात्रा या कोई ना कोई मंदिरों की यात्रा करते रहते हैं। पैसे बहुत होते हैं तो यात्रा का शौक रहता है। तो बाबा कहते हैं यह तो तुम्हारी है रूहानी यात्रा, आत्मा की यात्रा परमधाम परमात्मा के पास। बाबा कहते हैं तुम्हारे लिए नई दुनिया बन जाएगी, फिर तो नई दुनिया में ही आने वाले हो, जिसको अमरलोक कहा जाता है। वहाँ काल होता नहीं जो किसको ले जाए। सतयुग में काल होता नहीं, जो किसको ना कहीं अकाले मृत्यु हो जाए, ऐसा नहीं। काल को हुक्म ही नहीं है नई दुनिया में आने का। रावण की तो यह पुरानी दुनिया है ना, तुम बुलाते भी यहाँ हो। बाबा को भी बुलाते हैं रावण राज्य में। बाप कहते हैं मैं पुरानी दुनिया में पुराने शरीर में आता हूँ। बाबा कहते हैं मुझे भी नई दुनिया में आने का हुक्म नहीं, मैं तो पतितों को ही पावन बनाने आता हूँ। तुम पावन बन फिर औरों को भी पावन बनाते हो। संन्यासी तो भाग जाते हैं, एकदम गुम हो जाते हैं, पता ही नहीं पड़ता है कहाँ चला गया, क्योंकि वह ड्रेस ही बदल लेते हैं। जैसे एक्टर्स रूप बदलते हैं, कभी मेल से फीमेल बन जाते हैं, कभी फीमेल से मेल बन जाते हैं, यह भी रूप बदलते हैं। सतयुग में थोड़े ही ऐसी बातें होगी। बाप कहते हैं हम आते हैं नई दुनिया बनाने, आधा कल्प तुम बच्चे राज्य करते हो, फिर ड्रामा प्लेन अनुसार द्वापर शुरू होता है। देवताएँ वाम मार्ग में चले जाते हैं। उन्हों के बहुत गंदे चित्र भी जगन्नाथपुरी में हैं। देवी देवताओं के गंदे चित्र जगन्नाथपुरी मंदिर में, जगन्नाथ का मंदिर है। यूँ तो उनकी राजधानी थी जो खुद विश्व के मालिक थे। सबसे अच्छी रॉयल्टी वाले देवी देवताओं के कितने गंदे चित्र बना दिए। तो बाबा कहते हैं वह फिर मंदिर में जाकर बंद हुए। कौन बंद हुए? जो जिसकी राजधानी थी, खुद विश्व के मालिक, विश्व के मालिक कहीं भी जा सकते हैं, कोई बंधन नहीं। और वह फिर जाकर बंद हुए मंदिरों में। उनको काला दिखाते हैं। इस जगत नाथ के मंदिर पर तुम बहुत समझा सकते हो और कोई इनका अर्थ समझा नहीं सकते। काला क्यों बताया, कैसे ऐसे काले बन गए, वो सब बाबा कहते हैं डिटेल में बहुत अच्छा समझा सकते हो। देवता ही पूज्य से पुजारी बनते हैं। वह लोग तो हर बात में भगवान के लिए कह देते, आपे ही पूज्य आपे ही पुजारी। भगवान को ही कह देते हैं कि आप ही पूज्य बनते हो, आप ही पुजारी, आप ही सुख देते हो, आप ही दुख देते हो। बाप कहते हैं मैं तो किसको दुख देता ही नहीं हूँ। बाबा ने, सभी भक्तों ने बाबा को ही ब्लेम कर दिया है कि आप ही सुख भी देते दुख भी देते। सुख आया तो भगवान को धन्यवाद, दुख आया तो भगवान को भी ग्लानि करते हैं, गाली देते हैं। तो बाबा कहते हैं यह तो समझ की बात है, बच्चा जन्मा तो खुशी होगी, बच्चा मरा तो रोने लग पड़ेंगे, कहेंगे भगवान ने दुख दिया। अरे यह अल्पकाल का सुख दुख तुमको रावण राज्य में ही मिलता है। बाबा कहते हैं मेरे राज्य में दुख की बात ही नहीं होती। बाबा तो सुख धाम, पूरा धाम ही सुख धाम स्थापन करते हैं, तो फिर वहाँ दुख कैसे होगा। सतयुग को कहा जाता है अमर लोक, इनका नाम ही है मृत्यु लोक। अकाले मर पड़ते हैं, वहाँ तो बहुत खुशियाँ मनाते हैं। आयु भी बड़ी रहती है, बड़ी में बड़ी आयु 150 वर्ष की होती है। ये बाबा ने बताया ना परसों, परसों या कब, हाँ संडे की, कि Hundred and fifty years maximum आयु जो होती है, कितने होते हैं वो? नौ लाख। तो बाबा कहते हैं यहाँ भी कभी कभी ऐसे कोई की होती है, कलयुग में भी थोड़ी लंबी आयु किसी की होती है, परंतु यहाँ तो स्वर्ग नहीं है ना। कोई शरीर को बहुत संभाल से रखते हैं तो आयु बड़ी भी हो जाती है, फिर बच्चे भी कितने हो जाते हैं, परिवार बढ़ता जाता है, वृद्धि जल्दी होती है। जैसे झाड़ से टाल टालियाँ निकलती हैं, पचास टालियाँ और उनसे और पचास निकलेगी, कितना वृद्धि को पाते हैं। यहाँ भी ऐसे हैं, इसलिए इनका मिसाल बड़ के साथ वट वृक्ष ने बड़ के साथ वो झाड़ के साथ देते हैं, बड़ के झाड़ के साथ सारा झाड़ खड़ा है, फाउंडेशन है नहीं। कलकत्ते में है ना वट वृक्ष, सारा पूरा बहुत बड़े एरिया में फैला हुआ है, लेकिन उसका मेन रूट कहाँ है वो दिखता नहीं है। तो ऐसे ही फाउंडेशन सभी बहुत सारे धर्म है अभी, लेकिन मुख्य धर्म दिखता नहीं, फाउंडेशन है नहीं। यहाँ भी आदि सनातन देवी देवता धर्म का फाउंडेशन है नहीं। कोई को पता ही नहीं देवता ये कब थे, वह तो लाखों वर्ष कह देते हैं। आगे तुम कभी ख्याल भी नहीं करते थे, बाप ही आकर यह सब बातें समझाते हैं। तुम अभी बाप को भी जान गए हो और सारे ड्रामा के आदि मध्य अंत ड्यूरेशन आदि सबको जान गए हो। नई दुनिया से पुरानी, पुरानी से नई कैसे बनती है, यह कोई नहीं जानते। अभी तुम बच्चे याद की यात्रा में बैठते हो। यह यात्रा तो तुम्हारी नित्य चलनी है, हमेशा निरंतर और हमेशा घूमो फिरो, परंतु इस याद की यात्रा में रहो। बाबा की याद भूलनी नहीं चाहिए, चाहे कुछ भी करो। यह है रूहानी यात्रा, आत्मा की यात्रा। तुम जानते हो भक्ति मार्ग में हम भी उन यात्राओं पर जाते थे। बहुत बार यात्रा की होगी जो पक्के भक्त होंगे। कितना धक्के खाए, भगवान को कितना ढूंढा, कितनी यात्राएँ की होगी, हाँ, तभी अभी बाबा मिला। तो बाबा ने समझाया है, एक शिव की भक्ति करना वह है अव्यभिचारी भक्ति।
फिर देवताओं की होती है, फिर पांच तत्वों की भक्ति करते हैं। शुरू शुरू में एक की भक्ति, सिर्फ शिव की भक्ति शुरू हुई द्वापर युग में। फिर धीरे धीरे देवी देवताओं की, श्री कृष्ण की, जैसे शिव बाबा पहले आया बाबा की, फिर श्री कृष्ण आया उसकी, फिर लक्ष्मी नारायण आए, फिर उसकी, फिर राम सीता की, ऐसे ऐसे द्वापर युग में तो सिर्फ शिव बाबा और देवी देवताओं की भक्ति। फिर बाबा कहते हैं पांच तत्वों की भक्ति करते हैं। देवताओं की भक्ति फिर भी अच्छी है, क्योंकि उन्हों का शरीर फिर भी सतो प्रधान है। मनुष्य का शरीर तो पतित है ना, वह तो पावन है। फिर द्वापर से लेकर सब पतित बन पड़े हैं, नीचे गिरते आते हैं। सीढ़ी का चित्र तुम्हारे लिए बहुत अच्छा है समझाने का। जिन की भी कहानी बताते हैं ना, तो नहीं उसमें पूरा क्लियर दिखाया है कि कैसे भक्ति भी शुरू होती है और किस किस की भक्ति। फिर पांच तत्वों की, उसमें वृक्ष की, पानी की, सूर्य की भक्ति सब होती है, पांचों तत्वों की भक्ति। तो ये तो तत्वों की भक्ति हो गई। तो बाबा कहते जिन की भी कहानी बताते हैं ना, ये सब दृष्टांत आदि इस समय की ही है, सब तुम्हारे ऊपर ही बने हुए हैं। भ्रमरी का मिसाल भी तुम्हारा है, जो कीड़ों को आप समान ब्राह्मण बनाते हो, मना गुण वाले या कमजोर आत्माओं को भी बहुत अच्छे ज्ञान देकर आप समान ब्राह्मण बनाते हो। यहाँ यहाँ के ही सब दृष्टांत है। तो बाबा कहते हैं तुम बच्चे पहले जिस्मानी यात्रा करते थे, अभी फिर बाप द्वारा रूहानी यात्रा सीखते हो। यह तो पढ़ाई है ना। भक्ति में देखो क्या क्या करते हैं, सबके आगे माथा टेकते रहते हैं, एक के भी ऑक्यूपेशन को नहीं जानते। देवी शिव बाबा की भक्ति की, देवी देवताओं की भक्ति की, लेकिन वो कौन थे, कहाँ कहाँ है, कैसे आकर के उन्होंने क्या कर्म किया जो उसकी इतनी प्यार से पूजा करते हैं, कुछ भी नहीं जानते। ऑक्यूपेशन हिसाब किया जाता है ना, सबसे जास्ती जन्म कौन लेते हैं, फिर कम होते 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 जाते हैं। यह ज्ञान भी अभी तुमको मिलता है। बाबा कहते हैं तुम समझते हो बरोबर स्वर्ग था, भारतवासी तो इतने पत्थर बुद्धि बने हैं, उनसे पूछो स्वर्ग कब था तो लाखों वर्ष कह देंगे। अभी तुम बच्चे जानते हो हम विश्व के मालिक थे, कितने सुखी थे। अब फिर हमको बहुत सॉरी, अब हमको बेगर टू प्रिंस बनना है। दुनिया नई से पुरानी होती है ना, तो बाप कहते हैं मेहनत करो। हम्म, एकदम बिल्कुल जड़ जड़ीभूत हो गई दुनिया, कितनी सुंदर बन जाती है, उसके लिए बाबा कहते हैं मेहनत करो। यह भी जानते हैं माया घड़ी घड़ी बुला देती है। बाप समझाते हैं बुद्धि में सदैव याद रखो, बुद्धि में सदैव यह याद रखो हम जा रहे हैं, हमारा इस पुरानी दुनिया से लंगर उठा हुआ है, नैया उस पार जानी है। कलयुग से सतयुग गाते हैं ना, नैया हमारी पार ले जाओ। कब पार जानी है वह जानते नहीं है। तो मुख्य है याद की यात्रा। मुख्य बात बताई बाबा ने, याद की यात्रा। बाप के साथ वर्षा भी याद आना चाहिए। बच्चे बालिग होते हैं तो बाप का वर्षा ही बुद्धि में रहता है। तुम तो बड़े हो ही, आत्मा झट जान लेती है। यह बात तो बरोबर है। जैसे बच्चा जन्मा लेकिन बड़ा होते हैं तभी वर्षा याद रहता है। यहाँ तो हम ऑटोमेटिक है ही बड़े, तो बाबा का वर्षा याद रहे। तो बाबा कहते हैं आत्मा झट जान लेती है, यह बात तो बरोबर है। बेहद के बाप का वर्षा है ही। बाबा स्वर्ग की स्थापना करते हैं तो बाप की श्रीमत पर चलना पड़े। बाप कहते हैं पवित्र जरूर बनना है। पवित्रता के कारण ही झगड़े होते हैं। वह तो बिल्कुल ही जैसे रौरव नरक में पड़े हैं और ही जास्ती विकारों में गिरने लग पड़ते हैं, इसलिए बाप से प्रीत रख नहीं सकते हैं। विनाश काले विपरीत बुद्धि है ना। बाप आते ही है प्रीत बुद्धि बनाने। बहुत है जिनकी रिंचक भी प्रीत बुद्धि नहीं है। कभी बाप को याद भी नहीं करते हैं, शिव बाबा को जानते ही नहीं है, मानते ही नहीं है। माया का पूरा ग्रहण लगा हुआ है। याद की यात्रा बिल्कुल ही नहीं। बाप मेहनत तो कराते हैं, यह भी जानते हो सूर्यवंशी चंद्रवंशी राजधानी यहाँ स्थापन हो रही है। सतयुग त्रेता में कोई भी धर्म स्थापन होते नहीं। वहाँ और धर्म स्थापन होते नहीं। राम कोई धर्म स्थापन नहीं करते। ये तो तीनों धर्म, ब्राह्मण, देवता, क्षत्रिय, तीनों धर्म संगम युग पर स्थापन हो जाते हैं। तो बाबा कहते हैं यह तो स्थापना करने वाले बाप द्वारा यह बनते हैं, वहां उनको धर्म स्थापन नहीं करना है। यहाँ ही जो स्थापन हुआ वह वहां जाके बनते हैं। और धर्म स्थापक और बाप के धर्म स्थापना में रात दिन का फर्क है। बाप आते ही है संगम पर, जबकि दुनिया को बदलना है। बाप कहते हैं कल्प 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 के संगम युगे आता हूँ। उन्होंने फिर युगे युगे अक्षर रॉन्ग लिख दिया है। आधा कल्प भक्ति मार्ग भी चलना ही है। तो बाप कहते हैं बच्चे इन बातों को भूलो मत। यह कहते हैं बाबा हम आपको भूल जाते हैं। अरे बाप को तो जानवर भी नहीं भूलते हैं, तुम क्यों भूलते हो? अपने को आत्मा नहीं समझते हो। भूलने का कारण क्या है? स्वयं को भूल जाते हैं कि मैं आत्मा हूँ। अगर मैं आत्मा हूँ ये याद रहा तो शिव बाबा की याद रहेगी। देह अभिमानी बनने से ही तुम बाप को भूलते हो। अब जैसे बाप समझाते हैं वैसे तुम बच्चों को भी टेव रखनी चाहिए, आदत रखनी चाहिए दूसरों को भी समझाने की, भपके से बात करनी चाहिए। <laughs> बाबा कहते हैं दूसरों के आगे बाबा का ज्ञान बहुत भपके से करना चाहिए। ऐसे नहीं बड़े आदमी के आगे तुम फंक हो जाओ। तुम कुमारियां ही बड़े बड़े विद्वान पंडितों के आगे जाती हो तो तुम्हें निडर हो समझाना चाहिए, क्योंकि हमारे जैसा ज्ञान दुनिया में किसी के पास भी नहीं है। और हमारा ज्ञान अगर हम निडर होके सुनाएंगे तो उन्हों को वंडर लगेगा, खुशी होगी। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की भी रूहानी बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग, नमस्ते बाबा, नमस्ते, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए मुख्य सार पहली पॉइंट है, बुद्धि में सदैव याद रहे कि हम जा रहे हैं। हमारी नैया का लंगर इस पुरानी दुनिया से उठ चुका है।
हम हैं रूहानी यात्रा पर। अभी हम पुरानी दुनिया में ही नहीं, हम तो संगम युग पर है, निकल गए हैं पुरानी दुनिया से, तो हम जा रहे हैं। हम हैं रूहानी यात्रा पर, यही यात्रा करनी और करानी है। दूसरी पॉइंट है, किसी भी बड़े आदमी के सामने निर्भयता से माना भपके से बात करनी है, फंक नहीं होना है। देही अभिमानी बनकर समझाने से, बाबा कहते हैं देही अभिमानी बनकर समझाने की आदत डालनी है। मैं आत्मा हूँ और बाबा का ज्ञान सुना रही हूँ, यह बात बाबा कहते हैं अंदर में रहे, देही अभिमानी बनकर समझाए, ये आदत बाबा कहते हैं डालनी है। वरदान है आज का, व्यर्थ व माया से इनोसेंट बन, व्यर्थ व माया से इनोसेंट बन दिव्यता का अनुभव करने वाले महान आत्मा भव। बाबा समझाते हैं महान आत्मा अर्थात सेंट उसे कहेंगे जो व्यर्थ व माया से इनोसेंट हो। महान आत्मा अर्थात सेंट, जो संत आत्माएँ होती है ना, उसे कहेंगे जो व्यर्थ व माया से इनोसेंट हो। जैसे देवताएँ इससे इनोसेंट थे, ऐसे अपने वो संस्कार इमर्ज करो। हम ही देवी देवता थे, इसलिए बाबा कहते हैं अपने वो संस्कार इमर्ज करो। व्यर्थ के अविद्या स्वरूप बनो, क्योंकि यह व्यर्थ का जोश कई बार सत्यता का होश, यह यथार्थता का होश समाप्त कर देता है। व्यर्थ का जोश बाबा कहते हैं सत्यता का होश, यथार्थता का होश समाप्त कर देता है। इसलिए समय, श्वास, बोल, कर्म सब में व्यर्थ से इनोसेंट बनो। समय, श्वास, बोल, कर्म सब में व्यर्थ से इनोसेंट। ये कोई भी व्यर्थ न जाए, ना समय, न श्वास, न बोल, न कर्म, इन सब में इनोसेंट। जब व्यर्थ की अविद्या होगी तो दिव्यता स्वतः अनुभव होगी और अनुभव कराएगी। जब व्यर्थ की अविद्या, व्यर्थ समाप्त हो जाएगा, उसका ज्ञान ही नहीं रहेगा, तब दिव्यता स्वतः अनुभव होगी और अनुभव कराएगी, दूसरों को भी अनुभव कराएगी। स्लोगन है, फर्स्ट डिवीजन में आना है तो फर्स्ट डिवीजन में आना है तो ब्रह्मा बाप के कदम पर कदम रखो। फर्स्ट डिवीजन में आना है तो ब्रह्मा बाप के कदम पर कदम रखो। तो यह है आज की साकार मुरली। आज की अव्यक्त पॉइंट है इलेवेंथ ऑफ अक्टूबर 2024 की। जैसे होली पर लोग आपस में गले मिलते हैं, ऐसे यहाँ संस्कार मिलन ही मंगल मिलन है। संस्कार मिलन ही मंगल मिलन है। एक दो के संस्कारों को जान करके, एक दो के स्नेह में, एक दो से मिलजुल कर रहना है। जैसे कोई से विशेष स्नेह होता है तो उनसे मिक्स हो जाते हो, ऐसे एक दो में मिक्स होने के लिए जितना ही नॉलेजफुल उतना ही सरल स्वभाव बनो। नॉलेजफुल की इस बात में दूसरों के स्वभाव संस्कार में नॉलेजफुल बनो तो बाबा कहते हैं मिलनसार होकर के रहेंगे। तो यह है आज की अव्यक्त पॉइंट। आज तो बाबा ने खास याद की यात्रा के ऊपर ध्यान खिंचवाया। जैसे दुनिया में यात्रा करने जाते हैं तो बुद्धि में रहता है कि याद की यात्रा पर है, तो हमारा भी इस पुरानी दुनिया से अब लंगर उठ चुका है, हमारी यात्रा शुरू हो गई है आगे जाने की। तो अभी हमारे बाबा की याद की यात्रा बाबा कहते हैं हमेशा रहे, जहां भी जाओ निरंतर हमारी याद की यात्रा चलती रहे। कुछ भी करो बाबा कहते हैं चलते फिरते बाबा की याद की यात्रा चलती रहे, चाहे घूमो फिरो कुछ भी करो, स्वदर्शन चक्र बुद्धि में घूमता रहे। तो आज स्वदर्शन चक्र घुमाते हैं, फिर से बाबा को याद करते हैं और परम धाम सतयुग अनादि स्वरूप, आदि स्वरूप, मध्य स्वरूप, ब्राह्मण स्वरूप, फरिश्ता स्वरूप, तीन मिनट में हम यही यात्रा भी करते हैं। ठीक है, ओम शांति।
ओम शांति।